Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में हम स्कूटर्स की बात करेंगे, जिसे बहुत सारे लोग स्कूटी भी कहते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि scooter का कौन सा पार्ट कब और कितने किलोमीटर के बाद Change कराना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें scooter अच्छी तरह चलाना तो आता है, लेकिन टेक्निकल नॉलेज नहीं होने की वजह से जब वैसे लोग लोकल गैराज या फिर service सेंटर जाते हैं तो उस वक्त मैकेनिक जिन पार्ट्स को Change करने को कहता है वो Change करा लेते हैं, जिनको Change करने को नहीं कहता वो नहीं कराते हैं, क्योंकि उन्हें ये नहीं पता होता है कि कौन सा पार्ट कब और किस वजह से Change होना चाहिए। और इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वैसे इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको बताया है कि bike का कौन सा पार्ट कब और कितने किलोमीटर में Change होना चाहिए और कार का पार्ट्स कब बदलना चाहिए। दोनों ही वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड, सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं, देखिए scooter का कौन सा पार्ट Change करना है इसकी पूरी जानकारी जब आप scooter खरीदते हो तो आपको इस तरह का service बुक जो ऑनर मैनुअल है वो भी दिया जाता है, इसमें सारी जानकारी होती है, तो आप यहां से भी देख सकते हो। और अगर आपका जो service बुक है या तो खो गया है या आपके पास नहीं है तो आप इसे ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हो। वैसे ऑनलाइन कहां से और किस तरह डाउनलोड करना है अगर आप ये जानना चाहते हो, इस पर वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बता दें। चलिए मैं आपको अब एक एक करके बताता हूं। सबसे पहला जो पार्ट है वो है ब्रेक शू या फिर Brake pads. देखिए scooter के साथ आपकी राइडिंग तभी सेफ होगी जब आपका जो ब्रेक्स है scooter का वो सही तरह से काम करेंगे और जो ब्रेक शू का लाइनर है वो सही कंडीशन में होगा। अब ब्रेक शू को कब Change करना है ये दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। सबसे पहली बात तो कि आप अपने scooter को कहां पर चला रहे हो और किस तरह से चला रहे हो। अगर आप ट्रैफिक वाले एरिया में चलाते हो तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको ज़्यादा तेजी से जल्दी जल्दी ब्रेक लगाना पड़ता है, उससे जो ब्रेक लाइनर है वो जल्दी जल्दी घिस जाते हैं। फिर भी मैं आपको बता दूं कि किसी भी तरह का कंडीशन हो, पहली बात तो अगर आपको ये लग रहा है कि आपके ब्रेक्स नहीं लग रहे हैं तो आप Change करा लें। दूसरी बात, अगर हम लोग किलोमीटर की बात करें तो अराउंड 15,000 किलोमीटर के आसपास एक बार आपको अपने scooter का जो ब्रेक शू है उसे जरूर से Change करा लेना चाहिए। इसका लाइफ अराउंड 12,000, 15,000 से लेकर 18,000 इसी आसपास होता है। अगला जो पार्ट है वो है Air filter. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पिछले वीडियोस में bike वाली वीडियो में बहुत से लोगों ने कमेंट किया था Air filter को लेके। मैं आपको बता दूं, देखिए Air filter का बेसिकली काम ये होता है कि जब इंजन के अंदर में जो एटमॉस्फेरिक एयर, जो वातावरण से हवा आता है, उस हवा में बहुत सारे डस्ट, डेब्रीज, गंदगी वगैरह होती है, धूल वगैरह होती है, और उसी धूल को जो Air filter है वो क्लीन करता है और क्लीन एयर को इंजन के सिलेंडर के अंदर में भेजता है। लेकिन इस Air filter का भी लाइफ होता है। मैं आपको बता दूं कि मैक्सिमम जो scooter की कंपनीज है टू व्हीलर वाली, वो यही रिकमेंड करती है कि हमें Air filter जो एलिमेंट है उसे 12,000 से 15,000 किलोमीटर के बीच में जरूर से Change करा लेना चाहिए। या हम लोग ये भी कह सकते हैं कि हर तीसरे servicing में आपको Change करा लेना चाहिए इस Air filter एलिमेंट को। बहुत महंगा ये नहीं होता है।
अगला जो पार्ट है वो है Engine Oil. ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको लेकर शिकायत नहीं है कि Engine Oil को बहुत सारे लोग हमेशा Change तो करा ही लेते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि जो Engine Oil है उसका काम ये होता है कि इंजन के जितने भी मूविंग पार्ट्स है उन पार्ट्स को वो क्लीन करता है, लुब्रिकेट करता है, उसको कूल भी करता है, उसमें जो भी गंदगी उस गंदगी को साफ भी करता है, इन पार्ट्स का आपस में फ्रिक्शन यानी घर्षण से भी बचाता है, इन पार्ट्स का जो वेयर एंड टेयर यानी घिसने से भी बचाता है और Engine Oil ही आपका जो इंजन है गाड़ी का, scooter का, उसके लाइफ को बढ़ा देता है। तो आप इसे बिल्कुल इग्नोर नहीं करें और Engine Oil को, खास करके मैं scooter की बात कर रहा हूं, आपको अराउंड 4000 से 4500 किलोमीटर के आसपास इसी रेंज में आपको Engine Oil को जरूर से Change करा लेना चाहिए। आप पहले भी करा सकते हो 3500 या फिर अगर आप 5000 किलोमीटर भी चले गए तो दिक्कत नहीं है, लेकिन आप उससे ज़्यादा लेट नहीं करें, मैं यही रिकमेंड करूंगा। अगला जो पार्ट है वो है SPARK PLUG, और ये भी एक ऐसा पार्ट है जिसे बहुत सारे लोग इग्नोर करते हैं। इस SPARK PLUG को आप यहाँ पे लगा हुआ भी देख रहे हो, छोटा सा है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और इसकी वजह से भी आपका जो scooter का परफॉर्मेंस और माइलेज दोनों ही इंपैक्ट पड़ता है। इसके वजह से SPARK PLUG से चिंगारी निकलता है, उस चिंगारी के वजह से ही इंजन के सिलेंडर के अंदर में जो हवा और पेट्रोल का मिक्सचर है वो जलता है। तो इसे भी आप इग्नोर नहीं करें, बार बार आप इसे क्लीन करके लगाते रहते हैं, लेकिन बार बार प्रॉब्लम अगर आ रहा है तो इसका जो लाइफ होता है, जो कि कंपनीज, मैंने सारा कंपनी का रिसर्च कर लिया है, रिकमेंड करती है कि scooter के SPARK PLUG को हर 12,000 किलोमीटर के बाद Change करा लेना चाहिए। चलिए अगला जो है वो है drive belt. जैसे हमारे Motorcycle में, bike में ड्राइव चेन होता है, चेन सेट होता है, जो कि इंजन के द्वारा प्रोड्यूस करने वाले पावर को पीछे के चक्के तक भेजता है, उसी तरह scooter में भी एक drive belt होता है और उस drive belt का भी एक लाइफ होता है। बहुत से लोग जब तक वो टूट नहीं जाए तब तक यूज करते रहते हैं। इसका जो लाइफ है जो कि कंपनीज भी रिकमेंड करती है वो है 25,000 किलोमीटर, तो drive belt का ये लाइफ होता है। चलिए अब है फ्रंट fork oil. अब बेसिकली फोर्क करता क्या, फोर्क जो आपका बॉडी है, फ्रेम जो है, उसे जो फ्रंट व्हील है, जो एक्सल है, उसके साथ जोड़ता है और जो फोर्क ट्यूब होता है उसके अंदर में भी ऑयल भरा हुआ होता है। और जैसे जैसे आप यूज करते जाते हो अपने scooter को, गड्ढे वगैरह में ज़्यादा यूज करते जाते हो, तो जो ऑयल है, fork oil है, उसकी जो विस्कोसिटी है वो कम होती जाती है, वो पतला होता जाता है और वो सही से काम नहीं करता है। तो इसका जो लाइफ है fork oil का, वो लाइफ है 25,000 किलोमीटर। तो 25,000 किलोमीटर के अराउंड आपको fork oil को भी जरूर से Change करा लेना चाहिए। अगला पार्ट है टायर्स एंड battery, और सबसे ज़्यादा कमेंट मुझे इन्हीं दो पार्ट्स को लेकर आता है। सबसे पहले अगर हम टायर्स की बात करें तो मैं आपको बता दूं, देखिए tyre को कब Change कराना चाहिए ये इस पर डिपेंड नहीं करता है कि tyre के साथ गाड़ी कितनी चली है या कितनी पुरानी हो गई है tyre. मैं आपको बता दूं tyre को उसके कंडीशन को चेक करने के बाद ही Change करना चाहिए। वैसे tyre को चेक किस तरह से किया जाता है इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लिंक उस वीडियो का मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे जरूर से देखें। उससे आप अपने scooter के tyre के कंडीशन को चेक कर सकते हो और उसके बाद जान सकते हो कि tyre को Change कराना है या फिर नहीं कराना है।
सेम battery पे भी एप्लीकेबल होता है। देखिए battery का भी लाइफ बहुत ज़्यादा होता है अगर battery को सही तरह से यूज़ किया जाए और battery में एक्स्ट्रा लोड नहीं दिया जाए तो battery और tyre को उसके कंडीशन के हिसाब से ही चेक करके या फिर मैकेनिक से चेक करवा के ही आप Change करें। अब अगला जो पार्ट है वो जुड़ा हुआ है, एक है CARBURETOR, क्योंकि CARBURETOR से चलने वाली भी हमारी scooter आती है, और अब एफ आई हो गया Fuel injector. अब इसको लेके बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं CARBURETOR को कब Change करें, Fuel injector को कब Change करें। देखिए मैं आपको बताता हूं, इन्हें भी कोई पर्टिकुलर किलोमीटर नहीं है जिसके हिसाब से Change करना चाहिए। अगर आपके scooter के परफॉर्मेंस, पावर आउटपुट, माइलेज में प्रॉब्लम आ रहा है, आप अपने scooter को आइडल के पोजीशन में खड़ी कर रहे हो, जस्ट इंजन को स्टार्ट कर रहे हो, इंजन बहुत ज़्यादा रेस हो जा रहा है, या फिर इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है आपको कि आपको एक्सेलेरेटर ले रहे हो, थ्रॉटल ले रहे हो, लेकिन थ्रॉटल नहीं जा रहा है, स्पीड नहीं मिल रहा है, इस तरह का जो सिचुएशन आ रहा है उस टाइम पे आप चेक कराएं। और अगर आपको मैकेनिक रिकमेंड कर रहा है कि CARBURETOR खराब हो गया है, आप सेट करा ले ट्यूनिंग वगैरह, फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो Change करा ले। और Fuel injector के साथ भी सेम चीज है कि Fuel injector जब तक खराब नहीं होता इसका लाइफ बहुत ज़्यादा होता है। और अभी तो आप देख ही रहे हो कि जो गाड़ियां वो नई ही आ रही है, तो इन दोनों ही पार्ट को चेक कराने के बाद, क्लीन कराने के बाद, एडजस्ट कराने के बाद ही रिप्लेस करना चाहिए। अब अगला जो पार्ट है वो है केबल्स, और केबल्स को भी बहुत सारे लोग अक्सर इग्नोर करते हैं, चाहे Choke cable हो, चाहे हमारा Accelerator cable हो, brake cable हो, लेकिन इसका भी एक सर्टेन लाइफ होता है। और इस वजह से भी कई बार आप देखोगे कि जो brake cable वाला है अचानक से कहीं पे भी खराब हो जाते हैं, क्योंकि इसे लोग Change ही नहीं कराते हैं। मैं आपको बता दूं लाइफ बहुत ज़्यादा होता है, फिर भी अराउंड चालीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद अपने scooter को आपको इन्हें एक बार Change करा लेना चाहिए। अब जो अगला बात आता है वो आता है servicing के ऊपर में। इसे तो बिल्कुल इग्नोर नहीं किया जा सकता और इसलिए मैंने इसे आखिरी में पॉइंट में रखा है सारे पॉइंट को क्लियर करने के बाद, क्योंकि जो भी काम मैं आपको बता रहा हूं ये सब कुछ आपका servicing में कवर हो जाएगा। servicing आपको ये कोशिश करना चाहिए कि पहली बात तो आपका जो service बुक है उसमें कब दिया गया है उसके अकॉर्डिंग कराए। दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको अराउंड चार हज़ार से पाँच हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद अपने scooter को जरूर से एक अच्छी जगह जहां आपका मन हो, लोकल गैराज में आपको अच्छा मैकेनिक मिले वहां आप करा लो, या service सेंटर में जहां आपका दिल करे, लेकिन servicing टाइमली जरूर कराए। इससे ही आपका scooter है वो फिट रहेगा, उसका राइडिंग जो है वो सेफ होगा और आपका राइडिंग कंफर्टेबल भी होगा। फ्रेंड्स, बहुत टाइम से रिक्वेस्ट था कि scooter का पार्ट्स के ऊपर वीडियो बनाए। I am sure इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको आइडिया लग गया होगा कि scooter के जो मेन पार्ट्स है, जो मेंटेनेंस पार्ट्स है, उन्हें कब और कितने किलोमीटर में Change कराना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.